सो फ्रेंड्स, यदि आप एक कंप्यूटर यूजर हो तो डेफिनेटली आपको पता होगा कि AnyDesk one of the most popular remote support application है, क्योंकि जब हम एक कंप्यूटर को दूसरे कंप्यूटर से कनेक्ट करते हैं तो कोई ना कोई हमको सॉफ्टवेयर की नीड पड़ती है। तो जाहिर सी बात है कि हमको या तो टीम व्यूअर पे जाना पड़ेगा या कोई ना कोई ऐसी एप्लीकेशन पे जाना पड़ेगा। टीम व्यूअर भी एक पॉपुलर एप्लीकेशन है, बट anydesk को ज़्यादातर लोग यूज़ करते हैं क्योंकि यूज़र फ्रेंडली इंटरफेस है उसका, कोई ज़्यादा टेंशन नहीं है उसमें, ज़्यादा बड़ा कोई सॉफ्टवेयर नहीं है। तो AnyDesk को अब यदि जो भी बंदा यूज़ कर रहा है तो उसको काफ़ी सारे एरर मैसेज आ रहे हैं, क्योंकि क्या होता है कि जब हम AnyDesk को मल्टीपल कंप्यूटर से कनेक्ट करते हैं तो हमारे पास कुछ इस तरीके से एरर मैसेज आते हैं कि हमको वेटिंग टाइम ज़्यादा बन जाता है। हम एक कंप्यूटर को कनेक्ट कर सकते हैं, कभी कभी हमको एक कंप्यूटर कनेक्ट करने में ज़्यादा टाइम लग जाता है। लास्ट टाइम पे मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बताया था कि कैसे आप AnyDesk को यूज़ कर सकते हो लॉगिन करके, साइन अप करके, क्योंकि AnyDesk में फ्री ट्रायल यूज़ करने के लिए ऑप्शन है, आप एक कंप्यूटर को कनेक्ट कर सकते हो विदाउट एनी issue. But आजकल उसमें भी इशू आने लग गया है, मतलब काफ़ी सारे लोगों के मेरे पास Instagram पे मैसेज आए थे कि सर जो आपने लास्ट टाइम पे टेक्निक बताई थी उसमें भी इशू आ रहा है भाई, वो नहीं चल पा रही है। तो गाइज मैंने थोड़ी सी आर एन डी करी, रिसर्च करी, मैंने कुछ इस तरीके का एक तरीका निकाला जिसमें मैं AnyDesk को थोड़ा यूज़ कर सकता हूँ। यदि ये ट्रिक आपके लिए काम करती है तो आप मुझे डेफिनेटली बताना कमेंट सेक्शन में। मैं चलता हूँ अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पे, मैं आपको बताता हूँ कि मैंने क्या किया और मैं AnyDesk को अभी यूज़ कर पा रहा हूँ। तो गाइस चलते हैं फिर कंप्यूटर की स्क्रीन पे बिना देरी के। सो गाइस मैं आ गया हूँ अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पे। यहाँ पर देखिए कि गाइस मैंने अपना रन मेन्यू ओपन किया, यहाँ पर मैंने कुछ यहाँ पर टाइप किया जिसमें मैंने डाला परसेंटेज प्रोग्राम डेटा परसेंटेज। जैसे ही मैंने इसको टाइप किया तो मेरे पास काफ़ी सारे फोल्डर्स ओपन हो गए हैं। ठीक है, यहाँ पे एक AnyDesk का मुझको एक फोल्डर देखने को मिल रहा है। तो मैं क्या करूँगा, इस AnyDesk के फोल्डर को रिनेम कर दूंगा, क्योंकि इसके अंदर सारी की सारी हिस्ट्री है मेरी, जो भी AnyDesk मैं कनेक्ट करता हूँ, जो भी कॉन्फ़िग फाइल्स हैं वो सारी फाइल्स मेरे इसके अंदर है। तो मैं यहाँ पर इस फोल्डर को ही रिनेम कर देता हूँ, देखता हूँ क्या होता है। तो सबसे पहले मुझे रिनेम करने से पहले यहाँ पर जो भी AnyDesk का टास्क चल रहा होगा उसको मुझे क्लोज करना पड़ेगा, नीचे जाके ऑप्शन में जाके मुझे क्विट करना पड़ेगा, मतलब AnyDesk को कंप्लीटली बंद करना पड़ेगा अपने सिस्टम से। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि AnyDesk मेरा रिनेम हो चुका है। ठीक है, अब क्या करूंगा, मेरे पास एक मैंने यहाँ पर रीसेट की फाइल बनाई है जो आपको कमेंट सेक्शन के अंदर मिल जाएगी। ये क्या करेगी, AnyDesk को रीसेट कर देगी, जो भी लॉग्स होगी, हिस्ट्री होगी, वो सारी की सारी डिलीट कर देगी। तो शॉर्ट कमांड मैंने यहाँ पे टाइप करके बता दिया। तो इस कमांड को आपको टाइप कर देना है, इस बैच फाइल को आपको चला देना है। उसके बाद जैसे ही आप AnyDesk को ओपन करेंगे तो हो सकता है कि जो आपकी हिस्ट्री है, जो भी आपने कंप्यूटर्स कनेक्ट किए होंगे, वो सारे के सारे आपके रिमूव हो जाएंगे, आपको न्यू इंटरफेस दिखेगा। यदि आप लाइसेंस वर्जन यूज़ कर रहे हो तो आपका बिल्कुल रीसेट हो जाएगा वो AnyDesk, और यदि आप नॉर्मल वर्जन यूज़ कर रहे हो जिसमें आपने लाइसेंस नहीं लिया हुआ तो आपकी जितनी भी हिस्ट्री होगी वो क्लियर हो जाएगी। AnyDesk को जब आप कनेक्ट करोगे, किसी अदर कंप्यूटर को कनेक्ट करोगे, तो शायद आपको ये इशू नहीं मिलेगा जो आजकल मिल रहा है देखने को। वेटिंग टाइम जो दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट का हो गया है, जिसमें हम एक भी कंप्यूटर को कनेक्ट करते हैं तो हमको वेटिंग टाइम ज़्यादा लगता है। गाइस इस ट्रिक का मैंने फॉलो करके AnyDesk को मैं यूज़ कर पा रहा हूँ, आप भी यूज़ करके देखना। यदि आपको कोई इशू आता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। Instagram की आईडी में मैंने मेंशन कर दिया, पर्सनली कोई बात करनी हो इससे रिलेटेड और कुछ भी चाहिए होगा तो Instagram पे आप मेरे से बात कर सकते हो, सब कुछ मिल जाएगा।
गाइस I hope आपको वीडियो समझ में आ गई होगी। तो वीडियो अच्छी लगी तो गाइस वीडियो के लिए लाइक कर देना, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक bye bye, thank you so much, जय हिंद।